हम में से ज्यादातर लोग AUTOMATIC TRANSMISSION कार में ड्राइविंग के smooth और सरल होने का आनंद लेते हैं। ड्राइविंग सरल है क्योंकि आपको गियर बदलने के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है और आपके पास operate करने के लिए clutch pedal नहीं है। एक AUTOMATIC TRANSMISSION कार में clutch pedal का काम AUTOMATIC रूप से एक छुपे हुए component द्वारा किया जाता है, जो वास्तव में एक इंजीनियरिंग marvel torque converter है। TORQUE CONVERTER TORQUE को कई गुना बढ़ा भी सकता है। आइए देखें कि ये purely MECHANICAL DEVICE अपने tasks को कैसे perform करता है। मान लें कि आप स्मूथली गाड़ी चला रहे हैं और आपको ब्रेक लगानी है। जब आप ब्रेक पेडल दबाते हैं तो व्हीकल के ड्राइव पहिए मुड़ने बंद हो जाते हैं। इसका मतलब है कि ड्राइव शाफ्ट और एसोसिएटेड TRANSMISSION को बंद करना चाहिए। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम यह है कि ब्रेक लगाने से आप इंजन को रोक नहीं रहे हैं। ब्रेकिंग के समय अगर इंजन और TRANSMISSION मैकेनिकली जुड़े होते हैं तो इससे एक गंभीर मैकेनिकल फेलियर होगा या इंजन रुक जाएगा। इस पर्पस के लिए आपको एक मोशन आइसोलेटर की जरूरत है। ये मोशन आइसोलेटर TORQUE CONVERTER है। TORQUE CONVERTER ब्रेकिंग के समय TRANSMISSION से इंजन रोटेशन को एफिशिएंटली आइसोलेट करने में केपेबल है। नॉर्मल ड्राइविंग कंडीशंस में ये TRANSMISSION के लिए इंजन रोटेशन और पावर को ट्रांसफर करता है। आइए देखें कि ये कैसे काम करता है। ये वास्तव में एक सिंप्लीफाइड TORQUE CONVERTER है। ये मूल रूप से एक पंप और एक टरबाइन है जो TRANSMISSION लिक्विड में इमर्स्ड है। पंप सीधे इंजन से जुड़ा हुआ है, इसलिए ये हमेशा इंजन स्पीड पर टर्न होता है। पंप के आसपास के लिक्विड को सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण बाहर की ओर धकेल दिया जाता है और इसका प्रेशर बढ़ जाता है। पंप का रोटेशन पंप छोड़ने वाले लिक्विड में एक स्वर्ल जोड़ता है। टरबाइन पंप के पास होता है और पंप से निकलने वाली हाई एनर्जी फ्लूइड टरबाइन को टर्न करती है। टरबाइन TRANSMISSION से जुड़ा हुआ है। इस तरह इंजन पावर को TRANSMISSION फ्लूइड के माध्यम से TRANSMISSION में ट्रांसफर किया जाता है। अधिक विशेष रूप से इस कॉन्फ़िगरेशन को एक फ्लूइड फ्लाई व्हील के रूप में जाना जाता है। जब हम टरबाइन और पंप के बीच एक रिएक्टर नामक एक component को इंट्रोड्यूस करते हैं तो ये एक TORQUE CONVERTER बन जाता है। रिएक्टर का एक मेन काम टरबाइन से फ्लूइड को वापस पंप पर कुशलतापूर्वक भेजना है। हम बाद में रिएक्टर के अधिक फंक्शंस पर चर्चा करेंगे। इस कॉन्फ़िगरेशन के साथ भले ही TRANSMISSION अचानक रुका हुआ हो, ये इंजन के रोटेशन को अफेक्ट नहीं करेगा। पंप और टरबाइन के बीच स्लिपेज की अनुमति यहाँ दी गई है क्योंकि वे लिक्विड से जुड़े हुए हैं।
नॉर्मल ऑपरेशन के दौरान पंप टरबाइन को मोशन और पावर ट्रांसफ़र करने में सक्षम होगा। यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि फ्लूइड में एनर्जी की कमी के कारण टरबाइन पंप के आरपीएम से थोड़ा कम टर्न होगा। यह एक सिंप्लीफाइड torque converter है, लेकिन आपको वास्तविक torque converter में इस तरह का कॉन्फ़िगरेशन कभी नहीं मिलेगा। एक वास्तविक torque converter के पंप और टरबाइन को यहाँ दिखाया गया है। एक वास्तविक torque converter में पंप TRANSMISSION के पास होता है और टरबाइन इंजन के पास होता है। चलिए बेहतर समझ के लिए कंपोनेंट्स को प्रॉपर कलर्स दें। इंजन से रोटेशन को कवर की मदद से पंप में ट्रांसमिट किया जाता है। टरबाइन आउटपुट रोटेशन को सेंट्रल शाफ्ट का इस्तेमाल करके TRANSMISSION में ट्रांसमिट किया जाता है। हालाँकि इस अरेंजमेंट को पिछले केस के कंपैरिजन में अधिक कॉम्प्लेक्स क्यों बनाया गया है? इसका जवाब फ्लूइड मैकेनिक्स के बजाय मैकेनिकल से आता है। एक torque converter के कुशल ऑपरेशन के लिए पंप और टरबाइन दोनों को क्रैंकशाफ्ट सेंटर लाइन के साथ इन लाइन में घुमाना चाहिए। पंप सीधे इंजन क्रैंकशाफ्ट से जुड़ा हुआ है, इसलिए यह हमेशा सेंटर्ड रहेगा। हालाँकि टरबाइन इस यूनिट से इंडिपेंडेंट है। इसका मतलब यह है कि टरबाइन और क्रैंकशाफ्ट के बीच एक बेयरिंग का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। जैसा कि इलस्ट्रेट किया गया है, यह सुनिश्चित करने के लिए कि टरबाइन भी क्रैंकशाफ्ट के लिए सेंटर्ड है। करंट कॉन्फ़िगरेशन में कोई भी इसे आसानी से अचीव कर सकता है। हालाँकि पिछले कॉन्फ़िगरेशन में यह बहुत मुश्किल है, क्योंकि टरबाइन क्रैंकशाफ्ट से बहुत दूर है। अब आप सोच रहे होंगे कि मोशन आइसोलेट करने वाले इस डिवाइस को torque converter के रूप में क्यों नामित किया गया है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इस डिवाइस के सबसे महत्वपूर्ण फंक्शंस में से एक है TORQUE को मल्टीप्लाई करना, ताकि व्हीकल चलना शुरू हो। आइए देखें कि torque converter कैसे करता है। रिएक्टर वन वे क्लच के माध्यम से एक स्टेशनरी शाफ्ट से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब है कि रिएक्टर एक दिशा में मुड़ सकेगा, लेकिन इसके ऑपोजिट नहीं। समझने में आसानी के लिए कंपोनेंट्स के बीच स्पेसिंग को इंक्रीज करें। अब व्हीकल शुरू होने की सिचुएशन पर विचार करें। यहाँ पंप इंजन स्पीड से घूम रहा है, लेकिन टरबाइन की स्पीड कम है और ये धीरे-धीरे बढ़ रही है। इसका मतलब ये है कि फ्लूइड जो टरबाइन को छोड़ देता है लगभग एक्सियली ट्रेवल करता है, जैसा कि दिखाया गया है। ये फ्लूइड जब रिएक्टर ब्लेड से टकराता है तो दिखाए गए अनुसार रिएक्टर को स्पिन करने की कोशिश करेगा।
लेकिन रिएक्टर में वन वे क्लच इस मोशन को रोकता है। तो क्या होता है कि स्टेशनरी रिएक्टर के कारण फ्लूइड को पंप के रोटेशन के समान डायरेक्शन में मोड़ दिया जाएगा, जैसा कि दिखाया गया है। शॉर्ट में जो पंप प्रवाह में घूमता है, पहले से ही घूमता हुआ फ्लूइड प्राप्त करता है। इससे पंप का काम आसान हो जाता है और पंप पर ज़्यादा प्रेशर बढ़ जाता है। ये हाईली प्रेशराइज्ड फ्लूइड टरबाइन में एक एम्पलीफाइड टॉर्क जनरेट करता है और इस प्रकार TRANSMISSION और व्हीकल TORQUE का एक ग्रेट लेवल रिसीव करती है जैसे ही व्हीकल चलना शुरू होती है। हालाँकि जब टरबाइन की स्पीड बढ़ जाती है, तब टरबाइन छोड़ने वाला फ्लूइड अधिक इंक्लाइंड हो जाता है, जैसा कि दिखाया गया है, और एक समय पर इंक्लाइंड फ्लो रिएक्टर ब्लेड्स की दूसरी तरफ़ से टकराता है। रिएक्टर इस डायरेक्शन में स्पिन करने के लिए फ्री है तो रिएक्टर पंप और टरबाइन के समान डायरेक्शन में स्पिन होता है। आप देख सकते हैं कि पंप इनलेट में स्वर्ल जनरेशन पिछले केस के कंपैरिजन में कम है और टॉर्क मल्टीप्लिकेशन सीज हो जाता है। यहाँ टरबाइन पंप की स्पीड के लगभग 90 प्रतिशत पर रोटेट हो रहा होगा। ये एक शानदार डिज़ाइन है। जैसे ही व्हीकल चलनी शुरू होती है, जब ड्राइव्स को मैक्सिमम टॉर्क की ज़रूरत होती है, torque converter टॉर्क को मल्टीप्लाई करता है। जब टरबाइन एक थ्रेशोल्ड स्पीड प्राप्त करता है तो टॉर्क मल्टीप्लिकेशन ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। इस प्रकार रिएक्टर व्हीकल की शुरुआत में एक क्रूशियल रोल निभाता है, लेकिन रिएक्टर के बिना torque converter नॉर्मल ऑपरेशन से भी अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा। आइए देखते हैं क्यों। आपने नोटिस किया होगा कि टरबाइन के ब्लेड्स कर्व्ड हैं। वे फ्लूइड से मैक्सिमम एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के लिए लगभग 90 डिग्री कर्व्ड हैं। इसका मतलब है कि टरबाइन ब्लेड्स हमेशा फ्लूइड को पंप और टरबाइन के रोटेशन के ऑपोजिट डायरेक्शन में छोड़ने के लिए फोर्स करेंगे। हाई टरबाइन स्पीड पर भी इसके कारण टरबाइन आउटलेट पर फ्लूइड स्वर्ल मिनिमम होगा। अगर हम एक रिएक्टर का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो ये लो स्वर्ल पंप की परफॉर्मेंस और पूरे torque converter को बुरी तरह से अफेक्ट करेगा। रिएक्टर के इंट्रोडक्शन के साथ फ्लो फिर से डाइवर्ट किया जाता है और पंप बेहतर स्वर्ल के साथ फ्लूइड रिसीव करता है। नॉर्मल ऑपरेशन में भी आप पाएँगे कि torque converter में टरबाइन पंप की तुलना में धीरे घूमता है। ये कपलिंग फ्लूइड के अंदर एनर्जी लॉस के कारण है। ऐसे एनर्जी लॉसेस को खत्म करने के लिए modern torque converters lockup clutch का इस्तेमाल करते हैं। नॉर्मल ऑपरेशन के दौरान इस क्लच को एक्टिवेट करके टरबाइन को मैकेनिकल रूप से पंप यूनिट के साथ बंद कर दिया जाएगा और वो सेम स्पीड से टर्न होंगे। ये फ्लूइड फ्रिक्शन के कारण एनर्जी लॉस को एलिमिनेट करता है। वीडियो को खत्म करने से पहले चलिए इस शानदार MECHANICAL DEVICE के यूजेस समराइज करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और हमारे पेट्रन्स में से एक होना न भूलें।